दोस्तों कर आपने भी SSC GDS का फॉर्म बढ़ा था तो आज का इए वीडियो पूरा देखो क्योंकि आप सभी का रिजल्ट आना स्टार्ट हो गया है और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि केसे आप अपने SSC GDS का रिजल्ट चेक कर सकते हो दोस्तों चलिए फटा फटा हम आपको बताते हैं कि केसे अपना रिजल्ट चेक कर सकते हो और पता कर सकते हो कि आपका स्लेक्शन हुआ है या फिर नहीं उसे पर फेले फ्रेंट्स में बता दू कि अभी जो है फिलाव जिन जिन लोगों का स्लेक्शन हो चुका है उन लोग को कुछ इस टाइप से मेसेज आ रहा है जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है जिसे कि यहाँ पर देख सकते हैं डिया रेस्टेशन नमर इतना जो कि आपका रेस्टेशन नमर होगा और यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यह भी स्लेक्ट हो चुका है और इसका भी डोकुमेंट वेरिफिकेशन है 36 बर बस्तर में और उसे इस डेट तक पहुँच जाना है और अपना डोकुमेंट वेरिफिकेशन करवा लेना है दोस्तों अगर आपका भी स्लेक्ट हो चुका है तो आपको कुछ इस टाइब से मैसेज आएगा अगर आपको मैसेज नहीं आया है तो मैं अचली बताता हूँ कि कैसे आप रिजल्ट को देख सकते हूँ उसे पहले दोस्तों मैं बता दू कि आपका जो भी result आएगा वो PDF format में आएगा यानि कि PDF में सभी का नाम आजाएगा जिसका सेlection हुआ है अब आप PDF कैसे डाउनलोड करोगे तो उसलिए आपको करना कि गूगल पर आना है और यहाँ पर आपको सेर्च करना है इंडिया पोस्ट GDS कुछ इस टाइप से और आपको पहला जो है ओफिसल साइट मिल जाएगा इंडिया पोस्ट GDS online.gov.is पर क्लिक कर देना है अब आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपका जो भी division है जो भी circle है आपको select करना है आपको प्यार से हो आप को अपर आसम से ictions और आप परदेश और डैली कहीं से भी हो आपको हो जाएगा फिला तो फ्रेंड्स अभी ये रिजल प्रब्लिकली रोल आउट नहीं हुआ ये प्रस्नली सभी के पास मैसेज जा रहा है जिन जिन लोगों का स्लेक्शन हुआ है जो फोन नमर से रेइस्टर था अगर आपका भी स्लेक्शन हुआ है तो आप चेक कर सकते हो अप आपका स्लेक्शन हुआ है या फिर नहीं और अगर आपका स्लेक्शन हुआ है तो आपको कंग्रेटुलेशन और अगर आपको नहीं हुआ है तो कोई बात नहीं All the very best for your upcoming future